तो दोस्तों जैसा कि ये सर्कल में आप देख रहे हो, ये होता है Polychromasia. बहुत सारे लोगों को पता होगा Polychromasia क्या होता है, कैसे दिखता है, जिनको नहीं पता उनके लिए ये वीडियो ज़रूर देखना, पूरा देखना, स्किप मत करना, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें इसमें मैं बताने वाला हूँ। तो ये देख सकते हो सर्कल के अंदर जो है ये इसको बोलते हैं Polychromasia, ये एक तरह की आरबीसी होता है। लेकिन ये ऐसा क्यों होता है, ये क्या दर्शाता है दोस्तों? एक्चुअली में ये एक multi colour red blood cells होता है जो कि हमको स्मीयर पे दिखता है। अब क्यों दिखता है या अगर ये दिख रहा है तो इसका इंडिकेशन क्या है, तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, जब बोन मैरो में जब आरबीसी का निर्माण होता है तो उस टाइम पे ये प्रीमैच्योर आरबीसी होते हैं जो कि बोन मैरो फॉर्मेशन के द्वारा ये रिलीज हो जाते हैं और रिलीज हो जाने के बाद से हमारे वेंस में ये चले आते हैं। तो ये तो उस तरह से इसकी उत्पत्ति हो जाती है, यानी कि बोन मैरो के द्वारा जब बोन मैरो फॉर्मेशन होता है तो उस टाइम में ये इमेच्योर प्री मैच्योर सेल्स होते हैं जो कि इंडिकेट जो कि हमारे वेंस में चले आते हैं। लेकिन अगर ये आ जाता है तो इसका मतलब हम क्या समझें, यानी कि अगर हमको दिख रहा है ये सब सारे के सारे Polychromasia अगर दिख रहा है हमको प्रीवियस में, जैसे कि यहाँ पे आप तीन देख रहे हो, हर फील्ड में एक दो एक दो आपको देखने को मिल जाएगा, तो इसका मतलब हम समझ क्या सकते हैं। तो इसके बारे में आपको बताने वाला हूँ। उसके पहले मैं तो सोच रहा हूँ कि आपको पहले रिपोर्ट दिखा दूँ इस पेशेंट का। एक्चुअली इस पेशेंट का अगर आप माइक्रोस्कोप पे स्लाइड देखोगे तो स्लाइड देख के ही आपको स्मीयर देख के ही लग जाएगा कि पेशेंट का हीमोग्लोबिन लेवल कम है, साथ ही आरबीसी के अलग अलग शेप्स भी है। तो आप लोग इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर बताना मुझे कि इसका मार्फोलॉजी हम कैसे देंगे, क्योंकि मार्फोलॉजी पे बहुत सारे वीडियो मैं बना के रखा हूँ, काफ़ी सारे लोगों को पता होगा। तो मार्फोलॉजी क्या होगा उसके पहले आप इसका रिपोर्ट देख लीजिए कि ये मशीन प्रिंट आउट रिपोर्ट है, तो रिपोर्ट क्या बोल रहा है। जैसे कि इसमें देख रहे हो आप लोग, एच बी इसका सिक्स पॉइंट सेवन है, एस ए टी भी कम है, एम सी भी भी कम है, एम सी एच भी कम है, आर डब्ल्यू सी भी बढ़ा हुआ है, प्लेटलेट हाई है। प्लेटलेट हमको माइक्रोस्कोप पे ही दिख रहा है कि प्लेटलेट इसका हाई हो सकता है, तो तो कंफर्म है। लेकिन हम इस रिपोर्ट के आधार पे माइक्रोस्कोपी पी बी एस, इसके आधार पे पी बी एस हम क्या देंगे, यानी कि Periferal blood smear का जो मार्फोलॉजी होगा वो क्यों देंगे, ठीक है। तो आप लोग नीचे comment करके बताना, तब तक मैं आपको बता देता हूँ कि अगर Polychromasia देख रहा है तो इसका दुष्प्रभाव क्या हो सकता है या इंडिकेशन इसका क्या है। तो इस कंडीशन में क्या होता है, ये अंडरलाइंग ब्लड डिसऑर्डर हो सकता है। अब अंडरलाइंग ब्लड डिसऑर्डर का मतलब क्या होता है कि दोस्तों ये जो आरबीसी का जो प्रोडक्शन होता है ये उसको इफेक्ट कर सकता है, यानी कि जब प्रीमैच्योर आरबीसी जब हमारे बोन मैरो से बनना चालू हो जाएगा तो आरबीसी का प्रोडक्शन होगा ही नहीं। जब आरबीसी का प्रोडक्शन नहीं होगा तो ब्लड डिसऑर्डर पक्का हो जाएगा, क्योंकि बोन मैरो में बनता है आरबीसी, जब आरबीसी बनेगा तो आरबीसी के अंदर पाया जाता है हीमोग्लोबिन, तो ये सारी प्रक्रिया चलती रहेगी। जब आरबीसी नहीं बनेगा तो फिर पक्का है कि व्यक्ति को ब्लड डिसऑर्डर हो सकता है। तो इसलिए अगर ये सारे Polychromasia अगर दिखता है किसी व्यक्ति को तो ये एक क्रिटिकल कंडीशन हो सकती है। अगर इतने सारे दिख रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि जो आरबीसी हो रहा है उसका निर्माण ठीक तरीके से बोन मैरो के अंदर नहीं हो रहा है, तो कुछ ना कुछ प्रॉब्लम जरूर हो सकती है, ठीक। तो, तो उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, तो आप मार्फोलॉजी ज़रूर बताना कि आपके अनुसार मार्फोलॉजी क्या होना चाहिए इस पेशेंट का। तो मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक।